जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, नवंबर माह शुरू होने वाला है और नवंबर माह में बनने वाला सबसे लाभदायक योग के बारे में हम बात कर रहे हैं, जिसका नाम है गज केसरी योग। ग्रह नक्षत्रों में जब भी राशि परिवर्तन होता है, जब भी कोई ग्रह राशि बदलता है तो योग का निर्माण होता है। जब दो ग्रह एक साथ मिलते हैं तो एक युति होती है और एक योग का निर्माण होता है। ऐसा ही एक योग है गुरु और चंद्र के साथ मिलने से बनने वाला, जो कि गज केसरी योग कहलाया जाता है। गज केसरी यानी जैसे गज यानी हाथी के अंदर ताकत होती है, शक्ति होती है, वैसा ही पावरफुल, वैसा ही ये योग होता है। और गुरु जो होते हैं वो होते हैं धन के कारक ग्रह। तो जब गुरु और चंद्र दोनों मिलते हैं तो गजकेसरी योग का निर्माण होता है। और कुंभ राशि की हम बात कर रहे हैं तो कुंभ राशि के जातकों के लिए नवंबर के महीने में चार बार गज केसरी योग बन रहा है। यानी चार बार चंद्र और गुरु की युति से इनके लिए गजकेसरी योग का निर्माण होगा। यानी महीने में आठ दिन आपके लिए बहुत लाभदायक रहने वाले हैं। तो उन दिनों के बारे में हम आपको बताएँगे जो बेहद लाभदायक सिद्ध होते हैं। ये योग जो होता है ये बहुत पावरफुल योग होता है और इस महीने में ये योग आपको बहुत अधिक लाभदायक स्थितियाँ पैदा करने वाले हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि ये जो योग है ये आपके लिए किन किन दिनों में बन रहे हैं और आपको क्या-क्या लाभ इनसे मिल सकता है। तो उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। पहला जो आपके लिए गजकेसरी योग बन रहा है वो 8 नवंबर को बन रहा है। 8 नवंबर से 10 नवंबर तक आपके लिए केंद्र में, आपके लाभ स्थान में गुरु चंद्र की युति हो रही है और ये जो गजकेसरी योग है ये आपके लिए धन लाने वाला गजकेसरी योग है, क्योंकि ये लाभ के घर में बन रहा है। लाभ के घर में गजकेसरी योग बनने से आपको धन की प्राप्ति निश्चित तौर पर होनी है। यानी ये आपके लिए पैसे लाने का दिन है, आपको धन की प्राप्ति निश्चित तौर पर होनी ही है। ये धन आपको किसी भी स्रोत से प्राप्त हो सकता है, लेकिन धन आपको मिलने ही वाला है। इन दो दिनों का आप फ़ायदा उठाएँ। इन दो दिनों में आप अपने कार्यक्षेत्र में, अपने निवेश करने में, या जिस भी तरह से आप इन दो दिनों का फ़ायदा उठा सकते हैं, अपनी नई योजना बनाने में, तो ये आपके लिए बहुत ही पावरफुल एक दिन है, जिन्हें कहते हैं कि आपके सोचे हुए कार्य पूरे हो जाते हैं या आप जो सोचते हैं वो पूरा हो जाता है। वैसे इन दिनों को आप मान सकते हैं। तो इन दो दिनों का आप खास ख्याल रखें और उन्हें नोट करके भी रख लें। तो पहला आठ से दस नवंबर तक का आपके लिए गजकेसरी योग का निर्माण हो रहा है और दूसरा जो गजकेसरी योग है वो है पंद्रह नवंबर। पंद्रह नवंबर से सत्रह नवंबर सुबह तक गजकेसरी योग आपके लिए बन रहा है।
जो चंद्र और गुरु की युति आपके लिए हो रही है, ये प्रतियुति है। ये जो योग है, ये विद्यार्थियों के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। एजुकेशन फ़ील्ड से जुड़े लोगों के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। प्रेम संबंधों के लिए भी ये योग बहुत अच्छा है। अगर आप अपने प्रेम संबंध को विवाह में परिवर्तित करना चाहते हैं तो इन दो दिनों में आप अपने परिवार वालों से बात कर सकते हैं। एजुकेशन फ़ील्ड के जुड़े लोगों के लिए ये लाभदायक समय होगा। बच्चों के लिए लाभदायक समय होगा। अगर इन दिनों में प्रतियोगी परीक्षा होती है तो आप निश्चित तौर पर कामयाब होंगे। इन दिनों में की गई पढ़ाई आपके लिए बड़ी ही पावरफुल रहेगी। इस समय जो योजना बनाएँगे वो आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेंगी। तीसरा जो गजकेसरी योग है वो है 22 नवंबर को। 22 नवंबर को जो गजकेसरी योग बनेगा वो आपके लिए उतना लाभदायक सिद्ध नहीं होगा, तो इसकी हम बात नहीं करते हैं। चौथे जो गजकेसरी योग की करते हैं वो है 28 नवंबर। 28 नवंबर का जो चंद्र गुरु की युति है धनु राशि में है 28 से और 29 नवंबर को। ये जो गजकेसरी योग है ये भी आपके लिए बहुत पावरफुल योग कहा जा सकता है धन प्राप्ति के लिए, धन लाभ के लिए। ये आपके लिए धन प्राप्ति का दिन है। आपको इन दिनों में पैसा मिलेगा ही मिलेगा, चाहे वो आपको किसी भी स्रोत से मिल सकता है, तनख्वाह मिलती है, बिजनेस से फायदा होता है। व्यापारियों के लिए खासतौर से ये अच्छा है। व्यापारी इस समय अधिक लाभ कमा सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। तो इन दिनों को आप ध्यान में रखें और जो आप कुछ नया कार्य करना चाहते हैं, आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आप कुछ नया करना चाहते हैं और इस समय आपको लाभ मिलना ही मिलना है, तो इन दिनों को नोट आप ज़रूर कर लें, क्योंकि ये लाभदायक दिन है, सोचे हुए कार्य पूरे करने का दिन है, धन प्राप्ति करने का दिन है। इनका बेनिफिट आप ज़रूर लें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।